अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? तो जी बड़ी तेज़ कड़ाके की सर्दी पड़ रही है जयपुर में तो बहुत ज़्यादा पड़ रही है। तो बस बच्चों को लेके मैं निकल चुकी थी कि चलिए आइए थोड़ा बहुत अपन बाहर घूम ही आते हैं और सर्दी में पताशी खाने का तो मज़ा अलग ही होता है। मुझे तो बहुत पसंद है सर्दियों में ठंडी ठंडी पताशी खाना, क्योंकि गर्मियों में तो अक्सर खाते ही रहते हैं <clears throat> लेकिन पानी पूरी मेरी फेवरेट है। तो बस वहाँ पर थोड़ी पानी पूरी खाई और थोड़ा हम लोग पैक करा करके घर पर ले आए थे ताकि सुकून के साथ, मज़े के साथ हम लोग खाएँ। तो बच्चों को तो आप है ही कि मतलब उनको तो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चाहिए होता ही है। तो बच्चों के साथ ज़रूर जाएँ, बच्चों का दिल भी आप रखते हैं, आप पेरेंट्स से आपको ध्यान रखना पड़ता है अपने बच्चों का कि भाई वो भी आपके साथ जाके खुश होते हैं। तो बस थोड़ी बहुत में शादी थी कहीं तो वहाँ पर भी आ गए थे, तो वहाँ पर खाना बड़ा टेस्टी बना हुआ था। तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों को भी दिखाती हूँ कितना शानदार खाना बना था। बिरयानी थी, कौरमा था और मीठा था, बड़ा मज़ा आया खाने में। तो कभी कभी ऐसे भी एन्जॉय करने के लिए निकल जाना चाहिए। तो मैं भी निकल पड़ी थी आज बच्चों के साथ में कि चलिए आ जाओ अपन हम लोग भी घूम लेते हैं। तो बस दूसरे दिन अपने घर आ गई थी। तो मैं आई थी तकरीबन तीन दो बजे के करीब करीब, एक बज रहे थे या दो बजे थे, कुछ ऐसे ही था। बस बच्चे भी और बहन भाई माँ बाप सब लोग यहाँ बैठे हुए बातें कर रहे थे। तो बड़ा अच्छा लगता है जब आप अपने माँ बाप के साथ बैठते हैं तो कुछ ना कुछ आप सीख करके भी उठते हैं। तो माँ बाप के साथ, अपने बड़ों के साथ ज़रूर बैठें, क्योंकि उनके साथ बैठने पर आपको बहुत कुछ अच्छा सीखने को मिलता है। मुझे तो अपने पापा से बहुत कुछ सीखने को मिलता है और मैं हमेशा उनसे कुछ ना कुछ ज़रूर सीखती हूँ। और बच्चों का उधम इतना ज़्यादा हो रहा था और ये तो बड़ी बच्ची उधमबाज है हमारी माशाल्लाह से। तो बस वहाँ पर बैठे, खाना वाना खाया, बहन भाइयों के साथ में गपशप करी और फिर हम रवाना हो चुके थे अपने अपने घरों के लिए, जो कि भाई आप कहीं भी रहे आधा अपने ही घर को है। तो इतनी तेज़ सर्दी पड़ रही थी तो आज सोचा टमटम का मज़ा लेते और टमटम में हम सब एक साथ बैठ करके बातें शातें करते करते जब घर आए तो देखा कि भाई इतनी सारी सब्ज़ियाँ, तो इतनी सब्ज़ियों को वॉश करना, फिर उनको सुखाना, फिर उनको फ्रिज में रखना, तो एक काम और मिल गया। अब बस इनको देख ही रही थी कि थोड़ी देर में मुझे पता चला कि भाई चिकन भी आया हुआ है। तो चिकन के को तो तकरीबन एक घंटा तो आप देखिए लगता ही है, उसको भी सुखाना होता है, फिर आपको उसको फ्रिज करना होता है, तो बस इसमें टाइम का पता ही नहीं चलता है। खैर घर आए, घर आकर के सारे काम करे, काम करने के बाद में नमाज़ अदा करी, बच्चों को भी नमाज़ अदा कराई, क्योंकि सब सब कुछ अपनी जगह और नमाज़ अपनी जगह, नमाज़ और कुरान शरीफ अपनी जगह। अगर टाइम मिले तो कुरान शरीफ रोज़ाना ज़रूर पढ़ें, थोड़ा बहुत ही पढ़ें लेकिन पढ़ें ज़रूर। तो बस नमाज़ों से फ्री होकर के और बस बिस्तरों में घुस कर के और अपना जो थकावट थी दिन भर की वो पूरी करी। चलिए फिर आप लोगों से फिर मुलाकात होगी एक नए व्लॉग के साथ में। व्लॉग ज़रूर ज़रूर वॉच करें और लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह जल्दी। अल्लाह हाफिज़।